Hello friends, welcome to PCS champions. Friends, यह बिहार पुलिस एग्जामिनेशन 2023 से संबंधित न्यू प्रैक्टिस सेट सीरीज है और इस सीरीज में हम लोग सेट नंबर छः को कवर करने वाले हैं। आज का वीडियो सेट छः है। अगर अभी तक आपने सेट वन से फाइव तक नहीं देखे हैं तो इसे प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देख लीजिए। इसमें जितने भी सारे प्रश्न हैं वो सभी Bihar police previous year question पे बेस्ट प्रश्न है जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से विशाल स्नानागार पाया गया था? तो सिंधु घाटी सभ्यता के मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार पाया गया था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो। और मोहनजोदड़ो से ही नर्तकी की कांस्य मूर्ति भी प्राप्त हुआ था, इसे ध्यान में रखिएगा। विशाल स्नानगार और नर्तकी की कांस्य मूर्ति। वहीं मनके बनाने का कारखाना यह लोथल से प्राप्त हुआ था। और कालीबंगा से जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों का प्रयोग का साक्ष्य मिलता है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिराव गोविंदराव फूले ने की थी। ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, ज्योतिराव गोविंदराव फूले। और इसकी स्थापना 24 सितंबर 1873 ईस्वी को महाराष्ट्र के पुणे में की थी, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मौर्य शासक को यूनानियों द्वारा अमित्रघात कहा जाता था? तो मौर्य शासक बिंदुसार को अमित्रघात कहा जाता था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बिंदुसार। और अमित्रघात का अर्थ होता है शत्रुओं का वध करने वाला। नेक्स्ट प्रश्न है, हरिसेन किसके दरबारी कवि थे? तो हरिसेन समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त। और समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, इसे ध्यान में रखिएगा। भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। और भारत में शिलालेख का प्रचलन सर्वप्रथम अशोक ने किया है, इसे भी ध्यान रखिएगा। शिलालेख का प्रचलन भारत में अशोक द्वारा किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ पचासी। और इसकी स्थापना ए ओ ह्यूम द्वारा किया गया था, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, किसके शासनकाल में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति घटित हुई थी?
तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति लॉर्ड कैनिंग के समय हुई थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। और लॉर्ड कैनिंग यह भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय था, इसे ध्यान में रखिएगा। अब बात करें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की, तो इसकी शुरुआत 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से हुआ था, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा वेद सबसे प्राचीन है? तो सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऋग्वेद। बात करें ऋग्वेद की तो इसमें 10 मंडल, 1028 सूक्त और दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं है, इसे ध्यान में रखिएगा। वहीं बात करें अथर्ववेद की, तो अथर्ववेद इसमें औषधि का उल्लेख मिलता है। औषधि का उल्लेख यह अथर्ववेद में मिलता है। सामवेद इसे भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है और यजुर्वेद यह ऐसा वेद है जो गद्य एवं पद्य दोनों में है, इसे ध्यान में रखिएगा। गद्य एवं पद्य दोनों में यजुर्वेद है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किसे लाख बख्श कहा जाता था? तो लाख बख्श से कुतुबुद्दीन ऐबक को नवाजा गया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। और लाख बख्श का मतलब होता है लाखों का दान देने वाला। नेक्स्ट प्रश्न है, क्रांतिकारी पत्र काल का संपादन किसने किया था? तो क्रांतिकारी पत्र काल का संपादन परांजपे ने किया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा परांजपे। इनका पूरा नाम था शिवराम महादेव परांजपे, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पुनर्जागरण का प्रारंभ किस देश से माना जाता है? तो पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली से माना जाता है। इटली के फ्लोरेंस नगर से पुनर्जागरण का शुरुआत हुआ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इटली। और नगर का भी नाम याद रखिएगा फ्लोरेंस। और इटली के एक महान कवि थे दांते, इन्होंने ही पुनर्जागरण का शुरुआत किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, सूर्य क्या है? तो सूर्य यह एक तारा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सूर्य एक तारा है और यह सौर मंडल का मुखिया या प्रधान है, इसे ध्यान में रखिएगा। यह सौर मंडल का मुखिया या प्रधान है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है? तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन 21 जून को होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 21 जून। और सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को होता है, इसे ध्यान में रखिएगा। 21 जून को सूर्य जो है कर्क रेखा पर लंबवत चमकता है, जिसके कारण उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़ा होता है। वहीं 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकता है, जिसके कारण दक्षिणी गोलार्ध में दिन बड़ा होता है और उत्तरी गोलार्ध में दिन छोटा होता है। और वहीं 21 मार्च और 23 सितंबर को पूरे पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पृथ्वी के ऊपरी भाग को क्या कहते हैं?
तो पृथ्वी के ऊपरी भाग को भूपर्पटी कहते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा भूपर्पटी। और यह भूपर्पटी अंदर की ओर चौंतीस किलोमीटर तक है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सी झील विश्व को सबसे गहरी झील है? तो यहाँ विश्व की होगा, विश्व की सबसे गहरी झील। तो विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल झील है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बैकाल झील। और विश्व की सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर है, इसे ध्यान में रखिएगा। यह विश्व की सबसे बड़ी झील है और बैकाल झील विश्व की सबसे गहरी झील है और यह दोनों झील रूस में है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत नहीं आते हैं? तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत चार देश आते हैं। फर्स्ट है इथोपिया, सोमालिया, जिबूती और एक है इरिट्रिया। यह चारों देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत आते हैं। कांगो देश या हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत नहीं आते। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची पर्वत चोटी सैंडल पीक है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सैंडल पीक और इसकी ऊंचाई लगभग 738 मीटर है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सतपुड़ा की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? तो सतपुड़ा की पहाड़ियाँ या मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। और इसकी सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। धूपगढ़ सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी का नाम है। नेक्स्ट प्रश्न है, कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी है। तो कपास की खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी काली मिट्टी है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा काली मिट्टी। काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है और इसे कपासी मिट्टी भी कहा जाता है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य है। तो न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम है और सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और सबसे छोटा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा है और सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, थल सेना दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाते हैं? तो थल सेना दिवस प्रत्येक वर्ष 15 जनवरी को मनाते हैं। राइट आंसर हो जाएगा 15 जनवरी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 21 यह जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा प्रदान करता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 21। वहीं अनुच्छेद 19 में छह प्रकार की स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुसार राज्य के कार्यकारी शक्ति किसमें निहित होगी?
तो भारत, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौवन के अनुसार राज्य की कार्यकारी शक्ति राज्यपाल में निहित होगी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा राज्य के राज्यपाल, और अनुच्छेद एक सौ चौवन के तहत है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। और वहीं अनुच्छेद तिरपन के तहत संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश किस वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद पद धारण कर सकते हैं? तो इसे क्वेश्चन को थोड़ा मॉडिफाई कर लीजिएगा। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस वर्ष की आयु प्राप्त करने तक पद धारण कर सकते हैं? तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पैंसठ वर्ष तक अपने पद पर रह सकते हैं, इसके बाद वे सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। <clears throat> वहीं हाई कोर्ट के न्यायाधीश बासठ वर्ष तक अपने पद पर रह सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 किस संवैधानिक निकाय के बारे में बात करता है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग का गठन किया गया है, जो कि ऑप्शन में नहीं है, इसे सुधार कर लीजिएगा। अनुच्छेद 280 के तहत ही वित्त आयोग का गठन किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पहली बार संशोधन कब किया गया था? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पहली बार संशोधन बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत किया गया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 1976। और यह संशोधन सरदार स्वर्ण सिंह समिति के तहत किया गया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा, सरदार स्वर्ण सिंह समिति। नेक्स्ट प्रश्न है, राज्यसभा की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो राज्यसभा की अध्यक्षता उपराष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा उपराष्ट्रपति। और उपराष्ट्रपति ये राज्यसभा के सदस्य नहीं होते, इसे ध्यान में रखिएगा, ये राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान में कुल कितने प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है? तो भारतीय संविधान में तीन प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन प्रकार की। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन और 360 के तहत वित्तीय आपात की घोषणा की जाती है। इन तीनों अनुच्छेद को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, किस संविधान संशोधन के तहत वस्तु एवं सेवा कर को लागू किया गया? तो एक सौ एकवां संविधान संशोधन द्वारा वस्तु एवं सेवा कर को लागू किया, यानी कि जीएसटी को लागू किया गया। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनासी ए में है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किसे भांगड़ा संगीत के कारण भांगड़ा का राजकुमार कहा जाता है?
तो इसमें से सुखबीर सिंह को भांगड़ा संगीत के कारण भांगड़ा का राजकुमार कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सुखबीर सिंह। और भांगड़ा यह पंजाब का पारंपरिक लोक नृत्य है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हॉकी से संबंधित नहीं है? तो इसमें स्कूप, फ्लिक और हीट यह तीनों हॉकी से संबंधित है। रन आउट यह शब्द हॉकी से संबंधित नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा रन आउट। रन आउट यह क्रिकेट से संबंधित शब्द है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत सरकार ने किस वर्ष परिवार नियोजन कार्यक्रम शुरू किया है? तो परिवार नियोजन कार्यक्रम उन्नीस सौ बावन ईस्वी में भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन। नेक्स्ट प्रश्न है, बैंगनी क्रांति जम्मू कश्मीर में किसकी खेती हेतु चलाया गया एक पहल है? तो बैंगनी क्रांति जम्मू कश्मीर में लेवेंडर की खेती हेतु चलाया गया एक पहल है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा लेवेंडर। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक किसके द्वारा विनियमित होता है? तो भारतीय लघु विकास बैंक यानी कि सिडबी, सिडबी या आरबीआई द्वारा नियंत्रित होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक या आरबीआई। और सिडबी यह एक वैधानिक निकाय है और इसका स्थापना 2 अप्रैल 1980 ईस्वी में किया गया था। और इसका मुख्यालय ध्यान रखिएगा, यह एकमात्र बैंक है जिसका मुख्यालय लखनऊ में है। यह एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है सिडबी का मुख्यालय कहाँ है, तो इसका ध्यान रखिएगा लखनऊ। नेक्स्ट प्रश्न है, बैंक नोट प्रेस कहाँ स्थित है? तो बैंक नोट प्रेस यह देवास में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा देवास। और इसका स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में किया गया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, स्थानीय निकाय अपने लिए राजस्व इकट्ठा करती है। तो स्थानीय निकाय गृह कर इकट्ठा करके राजस्व जमा करती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा गृह कर। इसके अलावा शुल्क, मार्ग कर, पेशा कर, भूमि कर, मनोरंजन कर, मवेशी पंजीकरण कर आदि लगाकर राजस्व का इकट्ठा करती है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में भारत में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या एक दर्जन है, यानी कि बारह बैंक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ का मुख्य कार्य क्या है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ इसका मुख्य कार्य राष्ट्रीय आय के अनुमानों का संग्रह करना है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय आय का आकलन। और इसकी स्थापना ए सी एस ओ इसकी स्थापना दो मई उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी को हुआ था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किसका लोकप्रिय उपनाम वायोवृद्ध पुरुष था? तो वायोवृद्ध पुरुष दादा भाई नौरोजी का उपनाम था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। वही महात्मा गांधी को बापू या राष्ट्रपिता कहा जाता है। चित्तरंजन दास को देशबंधु और जयप्रकाश नारायण को लोकनायक कहा जाता है। इस सब भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सी लोक कला बिहार की है? तो इसमें अहपन यह बिहार की लोक कला है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अहपन। रंगोली यह महाराष्ट्र का लोक कला है। साथिया गुजरात का लोक कला है और चिकपुरवा यह उत्तर प्रदेश का लोक कला है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला कहाँ है? तो राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला जमशेदपुर झारखंड में है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा जमशेदपुर झारखंड। नेक्स्ट प्रश्न है, दिया सलाई के विनिर्माण में प्रयुक्त मूल तत्व होता है। तो दिया सलाई के विनिर्माण में प्रयुक्त मूल तत्व फास्फोरस होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा फास्फोरस। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें रासायनिक ऊर्जा वैद्युत ऊर्जा में बदल जाती है? तो रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलने वाला युक्ति बैटरी है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बैटरी। डायनेमो या यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा जे जे थॉम्सन। और इलेक्ट्रॉन को कैथोड किरण भी कहा जाता है, इसे ध्यान में रखिएगा, इसे कैथोड किरण भी कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, दोषपूर्ण जीन के बीमारी होती है। तो दोषपूर्ण जीन के कारण हीमोफीलिया नामक बीमारी होती है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा हीमोफीलिया। और यह एक आनुवांशिक रोग है, यानी कि यह जीनेटिक रोग है, इसे ध्यान में रखिएगा। इस रोग में रोगी का खून का थक्का नहीं बनता है। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा प्रकिण्वन प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है? तो इसमें पेप्सिन एंजाइम या प्रकिण्वन प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा पेप्सिन। नेक्स्ट प्रश्न है, पेनिसिलिन किससे प्राप्त की जाती है? तो पेनिसिलिन या फफूंद या कवक से प्राप्त की जाती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा फफूंद या कवक। नेक्स्ट प्रश्न है, मोडेम कार्य करता है। तो मोडम यह एनालॉग तरंग को डिजिटल में और डिजिटल को एनालॉग में परिवर्तित करने का कार्य करता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात करें मोडम की तो इसका फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, 20 ग्राम हाइड्रोजन को ऑक्सीजन की उपस्थिति में पूर्ण रूप से जलाने पर कितने ग्राम एच टू ओ बनेगा?
तो 20 ग्राम हाइड्रोजन को ऑक्सीजन की उपस्थिति में पूर्ण रूप से जलाने पर 180 ग्राम हाइड्रो एच टू ओ बनेगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 180 ग्राम। नेक्स्ट प्रश्न है, जल का घनत्व होता है। तो जल का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा चार डिग्री सेल्सियस पर। और आयतन न्यूनतम होता है। चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व अधिकतम होता है और आयतन न्यूनतम होता है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? तो सौर प्रणाली की खोज कॉपरनिकस ने की थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉपरनिकस। वहीं केपलर ने ग्रहों की गति का सिद्धांत दिया था, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ए यू, ए जी, सी यू तथा एफ ई में सबसे अधिक तन्यता किसका होता है? तो यहाँ ए यू मतलब औरम होगा सोना, ए जी अर्जेंटम चांदी, सी यू कॉपर और एफ ई लोहा होगा। तो इसमें सबसे अधिक तन्यता सोना का होगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सोना। नेक्स्ट प्रश्न है, श्वसन है। तो श्वसन यह उपचयन या कैटाबोलिक प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत भोज्य पदार्थ के ऑक्सीजन से ऊर्जा मुक्त होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अपचयन या कैटाबोलिक प्रक्रिया। नेक्स्ट प्रश्न है, पशुओं में एंथ्रेक्स या गिल्टी रोग किसके द्वारा होता है? तो पशुओं में एंथ्रेक्स या गिल्टी रोग या जीवाणु के द्वारा होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा जीवाणु। नेक्स्ट प्रश्न है, मनुष्य के अंगों में से कौन एक हानिकारक विकिरणों में से सबसे कम संग्राहक अंग है? तो मनुष्य के अंगों में फेफड़े हानिकारक विकिरणों में सबसे कम संग्राहक अंग है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा फेफड़े या लंग्स। नेक्स्ट प्रश्न है, अगर साधारण पेंडुलम की लंबाई दुगुनी कर दी जाए तो आवर्तकाल होगा। तो अगर साधारण पेंडुलम की लंबाई दुगुनी कर दी जाए तो आवर्तकाल रूट टू गुना हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा रूट टू गुना। नेक्स्ट प्रश्न है, एक मोल ग्लूकोज के संपूर्ण ऑक्सीकरण से कितने अणु एटीपी बनते हैं? तो ग्लूकोज के एक मोल के ऑक्सीकरण से 36 एटीपी अणुओं का निर्माण होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा 36 एटीपी। नेक्स्ट प्रश्न है, तेतराली खाली स्थान का लोक नृत्य है। तो तेतराली या मध्य प्रदेश का लोक नृत्य है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है, तंजानिया की राजधानी है। तो तंजानिया इसकी राजधानी डोडोमा है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा डोडोमा। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा हवाई अड्डा अधिकतम ऊंचाई पर स्थित है? तो इसमें डाओनचे हवाई अड्डा या अधिकतम ऊंचाई पर स्थित हवाई अड्डा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा डाओनचेंग हवाई अड्डा। नेक्स्ट प्रश्न है, संगमरमर किस प्रकार की शैल है? तो संगमरमर यह कयांत्रित शैल है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कयांत्रित। नेक्स्ट प्रश्न है, पटना में नमक सत्याग्रह किसके नेतृत्व में हुआ था? तो पटना में 1930 में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व अंबिका कांत सिंह ने किया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अंबिका कांत सिंह। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी का मुख्यालय कहाँ है? न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी, इसका मुख्यालय शंघाई चीन में है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा शंघाई चीन। और यह बैंक ब्रिक्स संगठन का बैंक है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है? तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 22 दिसंबर। और सबसे बड़ा दिन 21 जून को होता है, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, घूमर खाली स्थान का लोक नृत्य है। तो घूमर यह राजस्थान का एक पारंपरिक लोक नृत्य है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था वर्ल्ड बैंक के नाम से भी जानी जाती है? तो वर्ल्ड बैंक को एक और नाम से जाना जाता है जो है International Bank for Reconstruction and Development. Option A इसका राइट आंसर हो जाएगा International Bank for Reconstruction and Development. बात करें वर्ल्ड बैंक की, तो इसका स्थापना ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के तहत 1945 ईस्वी में किया गया। इसके साथ एक और बैंक का स्थापना किया किया गया आईएमएफ, इसे भी ध्यान में रखिएगा। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ इस दोनों का स्थापना 1945 में किया गया और इस दोनों का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह थे। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा श्री कृष्ण सिंह। और श्री कृष्ण सिंह जमींदारी प्रथा को समाप्त करने वाले देश के पहले मुख्यमंत्री थे, इसे भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पंचानवे ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी में किस मूवी के सॉन्ग नाटू नाटू को ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी का अवार्ड मिला है? तो पंचानवे ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी में आर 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 मूवी के सॉन्ग नाटू नाटू को ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी का अवार्ड मिला है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा आर आर आर. और नाटू नाटू सॉन्ग के संगीतकार एम किरवानी है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ऑस्कर अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किस अभिनेत्री ने जीता? तो ऑस्कर अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिशेल ओह ने जीता। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा मिशेल ओह। नेक्स्ट प्रश्न है, पीएम मोदी ने किस राज्य में विश्व के सबसे लंबे railway platform Hubli railway platform का उद्घाटन किया?
तो मोदी जी द्वारा विश्व का सबसे लंबे railway platform Hubli railway platform का उद्घाटन कर्नाटक में किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक। और हुबली रेलवे प्लेटफॉर्म की लंबाई 1507 मीटर है, इसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एक्सरसाइज डस्ट लीग 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया गया? तो एक्सरसाइज डस्ट लीग भारत और उज्बेकिस्तान के मध्य आयोजित किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा उज्बेकिस्तान। नेक्स्ट प्रश्न है, विभूति का पर्यायवाची क्या है? तो विभूति का पर्यायवाची संपदा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा संपदा। इसका और पर्यायवाची है धन, वैभव, वित्त, यह सभी विभूति का पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट प्रश्न है, दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द बताइए। तो शब्द है यमुना, तो यमुना का समानार्थी शब्द हो जाएगा कृष्णा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कृष्णा। नेक्स्ट प्रश्न है, मूक का विलोम चुने। तो मूक यानी कि गूंगा, इसका विलोम शब्द हो जाएगा वाचाल यानी कि बहुत बोलने वाला। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, रास्ता देखना मुहावरे का सही अर्थ है। तो रास्ता देखना मुहावरे का सही अर्थ होता है प्रतीक्षा करना। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रतीक्षा करना। नेक्स्ट प्रश्न है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो इसमें अद्वितीय शब्द दिया गया है जिसका सही वर्तनी चुनना है, यानी कि जो शुद्ध रूप में लिखा हो, तो इसका शुद्ध रूप हो जाएगा ऑप्शन डी अद्वितीय। ऑप्शन डी इसका सही वर्तनी है। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो वाक्य है मैंने मौसमी को बुलाई, तो सही शुद्ध वाक्य हो जाएगा मैंने मौसमी को बुलाया। ऑप्शन डी इसका सही शुद्ध हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, रिक्त स्थान को भरे। परिवर्तन खाली स्थान का नियम है। तो इसमें शुद्ध शब्द हो जाएगा परिवर्तन प्रकृति का नियम है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, मध्यरात्रि का समय के लिए एक शब्द है। तो मध्यरात्रि का समय के लिए एक शब्द निभित है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा निभित। नेक्स्ट प्रश्न है, हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता हैं। तो पंक्ति है, हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। तो यह पंक्ति भगवती चरण वर्मा की है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा भगवती चरण वर्मा। नेक्स्ट प्रश्न है, ईदगाह के रचनाकार है। तो ईदगाह इसके रचनाकार मुंशी प्रेमचंद है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रेमचंद। प्रेमचंद की और रचनाकार है जिसमें है कफन, पूस की रात, पंच परमेश्वर, कर्मभूमि, यह सभी को ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट प्रश्न है synonym of the word. Word दिया है जेन्युइन, तो जेन्युइन का साइनोनिम यानी कि समानार्थी शब्द क्या होगा? तो जेन्युइन का समानार्थी शब्द ऑथेंटिक होगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑथेंटिक। इस दोनों का अर्थ होता है वास्तविक। नेक्स्ट प्रश्न है antonym of the word. Word दिया है प्रीडिलेक्शन, तो प्रीडिलेक्शन का एंटोनिम यानी कि विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका विलोम शब्द हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका विलोम शब्द हो जाएगा डिसलाइक। डिसलाइक मीन्स होता है नापसंद और प्रीडिलेक्शन मतलब होता है गहरी पसंद। नेक्स्ट प्रश्न है find out which part of sentence has an error. इसमें एरर को फाइंड करना है। सेंटेंस है being a rainy day I could not go out, तो इसमें एरर पार्ट हो जाएगा ऑप्शन ए। इसमें बीइंग के पहले इट का प्रयोग होगा। It being a rainy day I could not go out, option A इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है he is not the fastest bowler in the Indian team is not he. तो यह जो सेंटेंस दिया है इसमें कोई एरर नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा नो एरर। नेक्स्ट प्रश्न है choose the correct passive voice. Everyone looked up to him, तो इसका पैसिव वॉइस हो जाएगा he was looked up to by everyone. Option A इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है select the correct indirect speech. We can phone from my office inverted comma she said, sorry he said, तो इसका इनडायरेक्ट स्पीच हो जाएगा he said that the could phone from his office. Option A इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है fill in the blanks last year our company made a खाली स्थान ऑफ सेवरल लाख्स ऑफ रुपीज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा last year our company made a profit of several lakhs of rupees. Option A इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है choose the alternative which best expresses the meaning of the given idiom या फ्रेज। तो यहाँ दिया हुआ है there is a lot of bad blood between them, तो बैड ब्लड इसका मीनिंग हो जाएगा ऑप्शन सी एंग्री फीलिंग, इसका मतलब होता है दुश्मनी। नेक्स्ट प्रश्न है select the one which can be substituted for the given words और सेंटेंस। सेंटेंस दिया हुआ है something which can not be believed, तो इसका सब्स्टिट्यूट हो जाएगा ऑप्शन सी इनक्रेडिबल, इसका मतलब होता है अविश्वसनीय, इनक्रेडिबल मीन्स अविश्वसनीय। नेक्स्ट प्रश्न है choose the word opposite in meaning of the given bold word ambiguous. तो एम्बिजियस सॉरी एम्बिगुअस गुअस इसका, इसका मतलब होता है अस्पष्ट।
अम्बिगुअस का मतलब होता है अस्पष्ट, तो इसका मीनिंग हो जाएगा, अपोजिट मीनिंग हो जाएगा क्लियर। क्लियर मीन्स होता है अस्पष्ट, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद मैथ्स और रीजनिंग का प्रश्न है जिसे आप पीडीएफ में देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।